नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका NewUTKARS IAS चैनल पे। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो PHYSICS से रिलेटेड है और विज्ञान में ही हम आगे चल रहे हैं। और ऊर्जा, इससे पहले वाले वीडियो में मैंने एनर्जी के बारे में, डिफरेंट टाइप ऑफ एनर्जी के बारे में डिस्कस किया था और साथ ही साथ मैंने बताया था कि मैं यांत्रिक ऊर्जा के लिए मैं एक अलग, अ, जो है, अ, वीडियो ले आऊँगा, और क्योंकि ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट सेक्टर है और वहाँ पर हम उसको नहीं बता सकते थे, इस, इसलिए इसको अलग वीडियो में ही बताना अच्छा है। तो, अ, अच्छे से तैयार हो जाइए आप लोग और, अ, कॉपी और कलम ले लीजिए और इसको नोट डाउन भी करते चलिए। नोट डाउन से काफ़ी चीज़ें आसान हो जाती हैं, नोट करने से काफ़ी, अ, चीज़ें जो हैं बहुत ही, अ, सहज हो जाती हैं। लिखने से चीज़ें याद होती हैं, पहली बात तो लिखने से चीज़ें याद हो जाती हैं, तो, अ, हमको ये ज़रूर करना है, लिखना है और साथ ही साथ समझना भी है आखिर चीज़ें हैं क्या, और जो भी, अ, परीक्षा उपयोगी प्रश्न हैं उनको हमको लगाते भी चलना है, है ना। तो पढ़िए आप लिमिटेड ही, पर अगर, अ, रिवीजन नहीं करते हैं तो चीज़ें क्या हो जाती हैं, भूल जाती हैं। तो रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे वो कोई भी विषय हो, चाहे Math हो, Reasoning हो, साइंस हो, जीएस हो, कुछ भी हो, रिवीजन मस्ट होता है, है ना। तो मैकेनिकल एनर्जी यानी कि यांत्रिक ऊर्जा के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। यानी यांत्रिक ऊर्जा आखिर होती क्या है, सबसे पहले ये जानेंगे। यांत्रिक ऊर्जा मतलब कि यांत्रिक क्रिया से उत्पन्न होने वाली ऊर्जा, यांत्रिक क्रिया से उत्पन्न होने वाली ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा कहते हैं, है ना। यांत्रिक क्रिया से उत्पन्न होने वाली जो ऊर्जा है वो यांत्रिक ऊर्जा कहलाती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना है इन सभी चीज़ों पे कि क्या है, कैसे है, क्या नहीं है, है ना। अब ये यांत्रिक ऊर्जा को दो भागों में बांटा गया है, एक है गतिज ऊर्जा और दूसरी है स्थितिज ऊर्जा। एक होती है गतिज ऊर्जा दोस्तों और दूसरी होती है स्थितिज ऊर्जा। क्या होती है गतिज ऊर्जा, क्या होती है स्थितिज ऊर्जा, दोनों में अंतर क्या है, तो आइए देखते हैं। किसी वस्तु में उसकी गति के कारण जो ऊर्जा उत्पन्न हो जाती है उसे ही गतिज ऊर्जा कहते हैं। गतिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा मतलब ऐसी, ऐसी ऊर्जा जो किसी वस्तु में उसकी गति के कारण, मोशन के कारण हो, यानी capacity to do a work due to the motion is called kinetic energy. यानी capacity to do a work due to the motion is called kinetic energy. यानी कि मोशन मतलब कि आपके अंदर जो कार्य करने की जो क्षमता है और उसमें निहित जो ऊर्जा है वही काइनेटिक एनर्जी कहलाती है। अब हम एग्जाम्पल पढ़ेंगे और बड़े ही ध्यान से एग्जाम्पल को देखेंगे, क्योंकि एग्जाम्पल हमको ध्यान देना है, इंपॉर्टेंट है। तो <clears throat> जैसे ऊंचाई से गिरती वस्तु, कोई वस्तु अगर ऊंचाई से गिर रही है इसका मतलब उसमें गति हो रही है, इसका मतलब उसमें क्या हो रही है, गति हो रही है, मतलब मोशन हो रहा है। अगर मोशन है तो उसमें कौन सी ऊर्जा होगी, कौन सी ऊर्जा होगी, गतिज ऊर्जा होगी, है ना, गतिज ऊर्जा उसमें होगी। बहता हुआ पानी, अगर पानी बह रहा है, बहता हुआ पानी है तो उसमें कौन सी ऊर्जा होगी, गतिज ऊर्जा होगी। कैसी ऊर्जा होगी दोस्तों? गतिज ऊर्जा होगी। बहती हवा, अगर कोई एयर फ्लो हो रही है from east to west, north to south, कैसे भी बह रही है, उसमें भी मोशन हो रही है तो होगा। घूमता हुआ पहिया, जैसे मान लीजिए कोई पहिया है, कोई पहिया और वो क्या है रहा है, वो क्या कर रहा है, मोशन है, उसमें मोशन हो रहा है, वो घूम रहा है। तो अगर मोशन जहाँ पे है, जहाँ पर मोशन है वहाँ पे एनर्जी है। कैसी एनर्जी है? काइनेटिक एनर्जी है। इसका फार्मूला होता है kinetic energy is to half M V square. Kinetic energy बराबर क्या होता है दोस्तों? Half M V square. Video को पूरा देखिए और साथ ही साथ लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करते चलिए, पूरा सेशन को शेयर करिए। और मैं जानता हूँ कुछ बच्चों के लिए नया नहीं है, पुराना ही है, बट जिसके लिए नया है वो ज़रूर ध्यान देंगे और जिसको आता है वो भी ध्यान देंगे, क्योंकि कोई चीज़ अगर हमको आती है तो हम उसको नज़रअंदाज नहीं कर सकते, नहीं करना चाहिए, और ये ओवर कॉन्फिडेंस हो जाता है ना। तो बहुत सारी चीज़ें बारीकी होती हैं, हमको पता चलती हैं। तो ये आपके एग्जाम्पल हो गए काइनेटिक एनर्जी के। और ई के is equals to होता है half M V square, half M V square. ये मास होता है, ये वेलोसिटी होती है। अब यहाँ पे क्वेश्चन रहा, यदि 5 किलोग्राम द्रव्यमान की वस्तु 2 मीटर पर सेकंड के वेग से चल रही है तो उसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी? तो आइए देख लेते हैं। तो काइनेटिक एनर्जी यानी ई के is equals to हो गया हाफ और 5 किलोग्राम की है और वी कितना है 2, तो ये 4 हो गया, तो 2 टू जा कितना हो जाएगा 4, तो 5 टू जा 10, ई के is equals to कितना आ गया 10 जूल आ गया। कितना जूल आ गया? 10 जूल। यानी एक वस्तु है जिसका मास 5 किलोग्राम है, 2 मीटर पर सेकंड के वेग से चल रही है, मतलब ये पर्टिकुलर इतने वेलोसिटी से चल रही है, तो उसकी, उसमें कितनी ऊर्जा होगी, है ना। तो हमने निकाल ली कि 10 जूल एनर्जी होगी। ऊर्जा को जूल में मापते हैं ना दोस्तों, तो 10 जूल एनर्जी होगी उस 5 किलोग्राम द्रव्यमान की वस्तु में जो 2 मीटर पर सेकंड के वेग से चल रही है। ये थी गतिज ऊर्जा की बात, ये थी गतिज ऊर्जा की बात, पूरा आप समझ चुके होंगे मैं उम्मीद करूंगा। वीडियो को पूरा देखिए और सेशन को शेयर करते रहिए। अब हम बात करेंगे स्थितिज ऊर्जा की। तो जैसा कि देखिए, जो डेफिनेशन है, डेफिनेशन कैसे स्पष्ट है, आप ये वर्ड पे ध्यान देंगे, स्थितिज ऊर्जा। स्थितिज ऊर्जा मतलब हो गया किसी वस्तु में उसकी स्थिति या विशेष अवस्था के कारण, किसी वस्तु में उसकी स्थिति तथा विशेष अवस्था के कारण जो ऊर्जा उत्पन्न होती है उसे स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। यानी बहुत अच्छी बात पता चली कि वस्तु अगर है तो उसमें उसकी एक विशेष अवस्था या स्थिति होगी, वो ऊर्जा जो होती है वो संचित ऊर्जा कहलाती है। वो जो ऊर्जा होगी वो स्टोर एनर्जी या संचित ऊर्जा कहलाती है।
Capacity to do a work in a body due to its position और state is called potential energy. इसे हम लोग पोटेंशियल एनर्जी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? पोटेंशियल एनर्जी। फिर से रिपीट करता हूं, capacity to do a work in a body due to its position और state is called potential energy. इसे ही हम लोग स्थितिज ऊर्जा कहते हैं, जो विशेष अवस्था या स्थिति कारण होती है। अब देखिए, मैंने एक चीज़ और डिस्कस किया था कि, अ, इसमें जो एनर्जी होती है वो कैसी एनर्जी होती है, स्थितिज टाइप की है, मतलब कि स्थिति के कारण है। और मैंने कहा था कि इसमें एकत्र ऊर्जा होती है, संचित ऊर्जा होती है। तो सबसे पहला है बांध में एकत्र पानी में संचित ऊर्जा। तो देखिए जो डैम बनाए जाते हैं, आपने भी देखा, देखिए कुछ इस प्रकार का स्ट्रक्चर होता है डैम। तो, अ, कभी ध्यान दीजिएगा डैम का स्ट्रक्चर ऐसा क्यों होता है, जरा ध्यान दीजिएगा। कभी आपने सोचा है कि डैम इस तरह से क्यों बनाया जाता है? सबसे पहले हम जानेंगे कि आखिरकार बांध बनाए ही क्यों जाते हैं। तो डैम जो बनाए जाते हैं वो पानी को एकत्र करने के लिए बनाए जाते हैं ताकि उनका विभिन्न, अ, तरीकों से, अ, यूज़ किया जा सके। अ, just like, a, agriculture purpose, purpose से, मतलब कि, अ, कृषि में सिंचाई वगैरह के पर्पस से उसका हम यूज़ करते हैं। तो, अ, ये स्ट्रक्चर होता है कंक्रीट का। Dam is the structure of concrete constructed to retain water, मतलब पानी को जमा करने के लिए ही जो है बांध और डैम बनाए जाते हैं। अब प्रश्न ये है कि आखिरकार डैम इस तरह से क्यों बनता है? तो ऐसे भी तो एक दीवार भी तो कॉमन हो सकती है ना, एक, एक सेम थिकनेस की या सेम मोटाई की दीवार भी हो सकती है, बट ऐसा क्यों करते हैं? तो <clears throat> ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि प्रेशर बराबर होता है फोर्स अपॉन एरिया, है ना। एक फॉर्मूला होता है प्रेशर बराबर फोर्स अपॉन एरिया। तो देखिए होता क्या है कि, अ, अब एरिया जब ज़्यादा रहेगा, ध्यान से देखिएगा, ये, ये एक दूसरे के कैसे होते हैं, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। तो जब एरिया ज़्यादा रहेगा तो प्रेशर कम लगेगा, जाहिर सी बात है। P is inversely proportional to one by A. अगर एरिया ज़्यादा रहेगा तो प्रेशर कम लगेगा, इसीलिए यहाँ पे ये चौड़ा होता है, क्योंकि जो प्रेशर पानी का होता है वो तली पे ज़्यादा होता है। अब तली पे चौड़ाई ज़्यादा होगी तो फिर कोई दिक्कत नहीं होगी, मतलब, अ, डैम झेल जाएगा। मतलब समझ रहे हैं कि नहीं मेरी बात को? प्रेशर, पानी के प्रेशर को डैम तभी झेल पाएगा जब नीचे चौड़ाई ज़्यादा होगी। और अब आपने ये देखा है कि धीरे धीरे जब ऊपर बढ़ते हैं तो ये जो चौड़ाई है कम होती जाती है। क्यों ऐसा है? क्योंकि पानी नीचे प्रेशर जाता है, जैसे जैसे ऊपर आएंगे तो प्रेशर उसका कम होता जाता है। ठीक उसी प्रकार से ऊपर आते हैं तो दीवार भी पतली होती जाती है, क्योंकि ऊपर पानी का प्रेशर कम होता है, नीचे ज़्यादा होता है। इसीलिए यहाँ पे डैम इस तरह बनाया जाता है। तो उसके पीछे रीजन है P बराबर एफ बाई ए। तो एरिया ज़्यादा प्रेशर कम होगा, एरिया कम होगा तो प्रेशर ज़्यादा होगा। और खुद सोचिए, अगर दीवार ऐसे होती, देखिए ध्यान दीजिएगा, अगर दीवार ऐसी होती तो क्या होता, एरिया कम हो गया, अब एरिया कम होगा प्रेशर ज़्यादा होगा तो बांध क्या हो जाएगा, टूट जाएगा, क्रैक हो जाएगा। तो हमारा उद्देश्य बांध बनाने का विफल हो जाएगा। तो ऐसा क्या होना चाहिए क्या? नहीं, अच्छी बात नहीं है। बांध हम बनाएं और उसका हम यूज़ कर सकें, यही बात अच्छी है, है ना।
<clears throat> तो बाँध में एकत्र पानी में संचित ऊर्जा, अब उसमें जो स्टोर एनर्जी होती है वो कैसी होती है? पोटेंशियल एनर्जी, स्थितिज ऊर्जा, क्योंकि पानी तो बेटा रुका हुआ है ना, उसकी स्थिति या अवस्था के कारण तो वो पानी रुका हुआ तो उसमें आ, मतलब स्थितिज ऊर्जा ही होगी। नेक्स्ट वन, अब ये समझ चुके होंगे, आगे बढ़ रहा हूं मैं। तनी या दबी हुई स्प्रिंग है ना, देखिए स्प्रिंग आती है, जैसे मान लीजिए हम लोग पेन वगैरह यूज करते हैं, देखिए एक उस तरह की पेन आती है जैसे पीछे ऐसे देखिए दबता है, उसमें प्रेस करते हैं, उसको कभी खोल के देखिए एक स्प्रिंग होती है। तो स्प्रिंग को जब आप ऐसे प्रेस करेंगे तो देखिए दब जाता, पूरा दब जाता ना, तो उस वक्त या फिर उसको एकदम पूरा फैला दीजिए, पूरा टाइट टाइटली फैला दीजिए, तो उसमें जो एनर्जी होती है वो कैसी होती है? पोटेंशियल एनर्जी या स्थिति ऊर्जा होती है ना। घड़ी की चाबी में संचित ऊर्जा, ध्यान देंगे, आपने वो देखा होगा कुछ कुछ घड़ियां आती हैं जिसमें चूड़ी कस दो फिर वो चलती रहती हैं, है ना। कुछ कुछ खिलौने भी वैसे आते हैं जिसमें चाबी आप भर दीजिए और फिर वो खेलते रहते हैं कुछ समय तक। इसका मतलब क्या हो, उसमें कैसी एनर्जी होती है? कैसी एनर्जी होती है? स्थितिज ऊर्जा, पोटेंशियल एनर्जी। ऊंचाई पर रखे पत्थर की संचित ऊर्जा, ऊंचाई पर अगर कोई पत्थर रखा है तो उस पर भी जो एनर्जी स्टोर होती है बेटा वो कैसी होती है? स्थितिज ऊर्जा ही होती है। तो चार एग्जाम्पल हैं, बड़े ही महत्वपूर्ण हैं। और आपको मैं बता दूं, विज्ञान में कोई भी चीज आती है सबसे ज्यादा आपसे एग्जाम्पल पूछा जाता है। कभी भी साइंस में परिभाषाएं कम, एप्लीकेशन एंड एग्जाम्पल ज्यादा पूछे जाते हैं, तो ये हमें बहुत ज्यादा ध्यान देना है। तो बांध में एकत्र पानी में संचित ऊर्जा नंबर वन, तनी या दबी हुई स्प्रिंग में एनर्जी नंबर टू, घड़ी की चाबी में संचित ऊर्जा नंबर थ्री, और ऊंचाई पर रखे पत्थर की संचित ऊर्जा। ये सभी ऊर्जा किसका उदाहरण है? स्थितिज ऊर्जा का। चीजें क्लियर हैं, मैं आगे बढ़ूंगा, वीडियो को शेयर करते रहिए और पूरा देखा करिए। स्थितिज ऊर्जा के विभिन्न स्वरूप, अब स्थितिज ऊर्जा के भी विभिन्न स्वरूप हैं। जैसे पहला है गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा, दूसरा है प्रत्यास्थ स्थितिज ऊर्जा, तीसरा है वैद्युत स्थितिज ऊर्जा और चौथा है चुंबकीय स्थितिज ऊर्जा। तो गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा मतलब क्या हुआ? जब किसी वस्तु को ऊपर उठाया जाता है तो वो पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र के विरुद्ध काम करता है, तो उस दौरान जो उसमें एनर्जी उत्पन्न होती है वो गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा होती है। प्रत्यास्थ स्थितिज ऊर्जा क्या होती है? एलास्टिसिटी, यानी जब किसी वस्तु को, जैसे रबड़ है तो रबड़ को खींचो तो वह अपनी अवस्था में आने का प्रयास करता ना, उस वक्त उसमें जो ऊर्जा उत्पन्न होती है वो प्रत्यास्थ स्थितिज ऊर्जा होती है। <clears throat> यानी प्रत्यास्थ बलों के कारण वस्तु में जो ऊर्जा होती है वो प्रत्यास्थ स्थितिज ऊर्जा होती है। अगर हम विद्युत स्थितिज ऊर्जा की बात करें तो विद्युत क्षेत्र के कारण, विद्युत क्षेत्र के कारण उत्पन्न जो ऊर्जा होती है वो विद्युत स्थितिज ऊर्जा होती है। जैसे मान लीजिए कोई इलेक्ट्रिक फील्ड है, कोई इलेक्ट्रिक फील्ड है, कोई विद्युत क्षेत्र है, उसमें कोई वस्तु, कोई आवेशित वस्तु रखें तो उस पर जो विद्युत बल काम करता है उसके कारण वस्तु विस्थापित हो जाती है, तो उसमें कौन सी ऊर्जा होती है? विद्युत स्थितिज ऊर्जा हो जाती है।
चुंबकीय स्थिति ऊर्जा, जैसे मान लीजिए कोई मैग्नेटिक फील्ड है, कोई चुंबकीय क्षेत्र है और उसमें कोई ऐसी वस्तु रख दे जिसमें आवेश का प्रवाह हो रहा हो, तो जो वस्तु में उत्पन्न ऊर्जा होगी वो चुंबकीय स्थितिज ऊर्जा होगी। इसमें याद क्या करना है, सब चीज़ समझा चुका हूं मैं। याद करना है कि स्थितिज ऊर्जा के विभिन्न स्वरूप कौन कौन से होते हैं, गुरुत्वीय, प्रत्यास्थ, वैद्युत और चुंबकीय। वैद्युत, चुंबकीय, गुरुत्वीय और प्रत्यास्थ, ये चार रूप होते हैं। क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है ऊर्जा के, ये पूछा जा सकता है कि स्थितिज ऊर्जा के विभिन्न स्वरूपों में कौन सा नहीं है। तो आपको दिमाग में अब जाना, मतलब बैठ जाना चाहिए कि विद्युत भी है, चुंबकीय भी है, गुरुत्वीय भी है और प्रत्यास्थ भी है। साथ ही साथ जो स्थितिज ऊर्जा के एग्जाम्पल मैंने बताया है, ये आप ध्यान से एकदम उसको लिख डालिए, लर्न कर डालिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरी चीज आपको जानना है कि गतिज ऊर्जा का आप एग्जाम्पल मत जानिए क्योंकि बहुत ईजिली आप कर लोगे, बट इसमें जो न्यूमेरिकल आता है उस पर थोड़ा सा फोकस करेंगे हम लोग, ठीक है। बाकी और इसमें कुछ भी इंपॉर्टेंट इस वीडियो से नहीं है, जो चीज़ें आती थी वो मैंने यहाँ पे आपको बता दी। अब आपका काम यह है कि आप इसको नोट डाउन कर लीजिए, रिपीट करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, उसमें कमी मत करिए, उससे हमारा मनोबल बढ़ेगा। और इसी तरह हम आपके लिए वीडियो बना, बनाते रहेंगे, चलती रहेगी ये श्रृंखला, जल्द ही खत्म होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में साइंस के, अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।